हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है best laptops under fifty thousand rupees. तो दोस्तों अमेजोन में अभी जो लेटेस्ट ऑफर्स चल रहे हैं उसके बेस पर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड के रेंज में काफी बढ़िया लैपटॉप चल रहे हैं और उनमें बहुत ही अच्छे ऑफर भी चल रहे हैं, जो कि नॉर्मल केसेस में आपको फिफ्टी थाउजेंड से ऊपर पड़ेगा, लेकिन अभी जो ऑफर्स चल रहे हैं उसके बेस पर अभी फिफ्टी थाउजेंड से नीचे चल रहे हैं ये लैपटॉप। तो गाइस ये बहुत अच्छा टाइम है अगर आप फिलहाल लैपटॉप परचेस करने का सोच रहे हैं तो। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं आपको उन सभी लैपटॉप के सारे जो स्पेसिफिकेशन है बहुत अच्छे से समझाऊंगा और इसके अलावा उन सारे लैपटॉप का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आप इजीली जाके चेक कर पाओगे उनके सारे स्पेसिफिकेशन को, और अगर उनमें से कोई एक आध आपको पसंद आया तो आप उसे परचेज भी कर सकते हैं, लेकिन ये टोटली आप पे डिपेंड करता है। ठीक है, मैं आपको एक जेन्युइन रिव्यू बता रहा हूँ उन सभी लैपटॉप्स का, क्योंकि मैं सारे ब्रांड्स को यूज कर चुका हूँ। जो भी ब्रांड मैं आपको यहाँ पर बताने जा रहा हूँ उन सारे लैपटॉप्स को मैं यूज कर चुका हूँ, और मेरा अगर पहला वीडियो आप देखोगे तो मैंने अपने वो सारे लैपटॉप आपको दिखाए भी है। ओके गाइस, तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों अब हम आ गए हैं मेरे लैपटॉप स्क्रीन में और यहाँ पर जो पहला लैपटॉप है वो है एचपी का। तो गाइस यहाँ पर जब हम एचपी या डेल का लैपटॉप लेते हैं तब यहाँ पर हमें एक चीज़ की तो गारंटी रहती है कि यहाँ पे हमको जो माल मिलेगा उसमें कभी किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। ठीक है, ऐसा नहीं है कि हमें कस्टमर सर्विस का भी पता लगाना पड़े, यहाँ पर कोई दिक्कत आती ही नहीं है। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये है। तो यहाँ पर क्वालिटी के मामले में आपको डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर आई फाइव प्रोसेसर है तो मतलब स्पीड में तो कहीं कोई कमी आने वाली नहीं है। और इसके अलावा अगर आप देखोगे तो चार जी बी रैम है और पाँच सौ बारह G B S S D है। अगर आ, ये वन टी बी का यहाँ पर आपको हार्ड डिस्क मिलता और दो सौ छप्पन G B S S D मिलता तो मतलब एस एस डी थोड़ा कम हो जाता, लेकिन हार्ड डिस्क मतलब स्टोरेज थोड़ी ज़्यादा हो जाती। ठीक है, लेकिन पाँच सौ बारह G B S S D काम करने के लिए सफिशिएंट होता है। और क्योंकि अगर हंड्रेड परसेंट जो स्टोरेज एस एस डी में रहेगा तो स्पीड तो लैपटॉप की हमेशा एकदम बढ़िया होने वाली है, क्योंकि one T B S D D अपन को मिलता जरूर है लेकिन उसकी स्पीड कम रहती है। ठीक है, जिनको ज़्यादा स्टोरेज पसंद है वो इसे छोड़ सकते हैं, लेकिन जिनको जो स्टोरेज है वो फास्ट चाहिए उनके लिए यह बहुत बढ़िया ऑफर है, क्योंकि पाँच सौ बारह G B S S D से ऊपर हमें यहाँ पर अवेलेबल होता नहीं है। ठीक है, वो भी इस प्राइस रेंज में तो बिल्कुल ही पॉसिबल नहीं है और आई फाइव प्रोसेसर के साथ। ठीक है, इसके साथ आपको एम एस ऑफिस मिल जाता है, विंडोज टेन मिल जाता है लाइसेंस, और इसका वेट गेमिंग लैपटॉप्स के कंपैरेटिवली काफ़ी कम है, इसका वन पॉइंट सेवन फोर तो होता ही है लैपटॉप में। ठीक है गाइस, तो ये रहा हमारा एचपी का लैपटॉप और हम थोड़ा सा और इसको डिटेल में देख लेते हैं कि यहाँ पर जो हमारा यूएसबी पोर्ट वगैरह हमें कितने मिलते हैं। यहाँ पर लेफ्ट साइड में एक टाइप सी पोर्ट मिल जाता है और राइट साइड में हमें दो यूएसबी पोर्ट्स मिल जाते हैं। ठीक है, और लैपटॉप हमें स्लिम लग रहा है और बाकी तो आप ये देख ही सकते हो लैपटॉप का कलर वगैरह तो आपको दिख ही रहा है। जितना ज़्यादा सिंपल रखोगे लैपटॉप का कलर उतना ही ज़्यादा अच्छा लगता है। ठीक है, अगर आप गेमिंग लैपटॉप लाते हो तो फिर बात और है, वहाँ पर फिर एसर में आपके पास ज़बरदस्त कलर्स मिल जाते हैं आपको। ठीक है, अब चलिए चलते हैं सेकंड लैपटॉप की तरफ, और ये है हमारा एसुस की तरफ से वीवो बुक, और ये भी चल रहा है इंटेल आई फाइव प्रोसेसर पे। और इसका जो स्क्रीन साइज है कहीं ना कहीं थोड़ा सा मुझे कम लगता है क्योंकि फोर्टीन इंच का स्क्रीन है।
तो अगर आपको स्क्रीन साइज में अगर आपको इतना मैटर करता है तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा कम है। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी, यहाँ पर आपको मिलेगी आठ जी बी रैम, जो कि आपको एच पी में सिर्फ चार जी बी मिल रही थी, लेकिन यहाँ पर आपको आठ जी बी रैम मिलेगा और फाइव पाँच सौ बारह G B S S D भी आपको यहाँ पर मिल रहा है और इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है, विंडोज़ टेन है और M S office two thousand nineteen है, ट्रांसपेरेंट सिल्वर कलर है, मतलब सिल्वर कलर अगर आपको इस प्राइस रेंज मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है। और साथ में ये सब भी सारी चीज़ें भी, तो काफ़ी बढ़िया ऑफर है ये। बाकी स्क्रीन साइज में मैं थोड़ा सा मतलब वैसे देखा जाए तो 15.6 हाईएस्ट साइज होती है, तो वहाँ पर अगर हम देखें तो कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन अगर पूरा हमें मिल जाता तो बहुत अच्छा रहता। बाकी इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके इसे कंप्लीट जो स्पेसिफिकेशन है उसे चेक कर सकते हैं। ठीक है, हम देख लेते हैं इसके यूएसबी पोर्ट वगैरह। तो यहाँ पर आपको मिलता है कि यूएसबी पोर्ट लेफ्ट साइड में और राइट साइड अगर आप देखो तो दो और मिल जाते हैं, और आपको टाइप सी पोर्ट भी आपको लेफ्ट साइड में ही अवेलेबल रहता है, हो रहा है ये भी। ठीक है, तो अब हम चलते हैं अमेजोन में। लास्ट में मैं आपको बताऊंगा सबसे इन, ये पांच ऑप्शन तो वैसे ही बढ़िया है ही है, लेकिन इनमें से सबसे बढ़िया ऑप्शन कौन सा है ये भी मैं आपको बताऊंगा। अब आता है एम आई नोटबुक। ओके गाइस, तो अगर मैं आपको पर्सनली मैं अगर बात करूं तो मैंने एम आई के जो प्रोडक्ट्स हैं, मतलब अगर फ़ोन की बात करूं तो बहुत यूज़ किया है, लेकिन लैपटॉप में मैंने एच पी यूज़ किया है, एसोस यूज़ किया है, लेनोवो यूज़ किया है, डेल यूज़ किया है, एसर यूज़ किया है, सब करा है, लेकिन एम आई मैंने पर्सनली खुद से यूज़ नहीं किया है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आपको एम आई का तभी सजेस्ट करूंगा जब आपने इससे पहले किसी का देखा है या फिर आपने कभी अपने खुद से ही यूज़ किया है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको आई फाइव प्रोसेसर तो मिल ही रहा है और आपको यहाँ पर मिल रहा है आठ जी बी रैम और पाँच सौ बारह G B S S D मिल रहा है, Windows ten, Nvidia, two G B का ग्राफिक कार्ड भी है। ऐसे मतलब ग्राफिक कार्ड जब मिल जाता है ना तो कहीं ना कहीं एक चांस बन जाता है कि आप इसमें बहुत अच्छे तरीके से गेमिंग कर सकते हो। ठीक है, तो ऐसे में फोर्टी नाइन थाउजेंड के प्राइस रेंज में अगर आपको एक लैपटॉप मिलता है जिसमें आप गेमिंग भी कर पाओ तो मतलब ये तो बहुत ही अच्छा ऑफर चलता है। बाकी वेबकैम का तो चलो हर लैपटॉप में होता ही है, तो उसका अलग से लिखने की जरूरत तो यहाँ पे नहीं थी, <laughs> लेकिन ठीक है। स्टोरेज में कोई कमी नहीं है, जो स्टोरेज है वो फास्ट है और one T B hard disk होता तो बहुत अच्छा रहता, लेकिन one T B hard disk के चक्कर में इतना अच्छा ऑफर छोड़ना भी समझदारी नहीं है, क्योंकि स्टोरेज कहने को तो बहुत बढ़िया है और आठ जी बी रैम भी मिल रहा है, तो मतलब कोई कमी नहीं है। और ग्राफिक कार्ड अगर आपको मिल जाए एक सिंपल लैपटॉप में तो मतलब मज़ा ही आ जाता है। ठीक है, और इसके अलावा जो हमारा नेक्स्ट इस लिस्ट में आता है वो है लेनोवो आइडिया पैड। तो लेनोवो तो मैंने खुद ने पर्सनली यूज़ किया है और उसके सारा डिटेल मैं आपको पिछले वीडियोस में बता चुका हूँ, तो यहाँ पर फिर से बार बार रिपीट नहीं करूंगा। यहाँ पर भी आपको आई फाइव प्रोसेसर मिल जाता है, फोर्टीन इंच की स्क्रीन है, तो स्क्रीन मुझे छोटी थोड़ी छोटी लग रही है, लेकिन यहाँ जब हम आगे आते हैं तो आठ जी बी रैम मिलता है हमें और पाँच सौ बारह जी बी का एस एस डी यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है, लेकिन अगर हम यहाँ पर नीचे आ जाए तो आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा। ये जो स्टोरेज है ये भी एस एस डी है और यानी कि फास्ट स्टोरेज मिलता है आपको, और विंडोज़ टेन और एम एस ऑफिस भी मिलता है और ग्रे कलर का ये लैपटॉप है और इसका वेट और भी ज़्यादा कम है। अगर हम बात करें लेनोवो हमेशा से ये चीज़ें ट्राई करता है कि वो पतले लैपटॉप ज़्यादा से ज़्यादा बनाए। ओके, तो अब हम इसका एक बार लुक देख लेते हैं कि मतलब यहाँ पर हमें जो यूएसबी पोर्ट्स हमें मिलते हैं, तीन यूएसबी पोर्ट्स हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। लेफ़्ट साइड में हमें तीन यूएसबी पोर्ट मिल जाता है तो मतलब ये बहुत अच्छा अच्छी बात है क्योंकि आजकल ना यार यूएसबी पोर्ट में बहुत कंजूसी हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर उन्होंने यूएसबी पोर्ट काफ़ी बढ़िया दिया है। और अगर हम अगला लैपटॉप में आ जाते हैं तो ये है मेरा favourite Dell Inspiron. Guys Dell laptop को इतना मुझे पसंद है ना कि मतलब क्या बताऊँ मैं आपको, सात साल से मेरा डेल लैपटॉप चल रहा है और बहुत बढ़िया चल रहा है। तो यहाँ पर फोर्टीन इंच की स्क्रीन है, तो ये इस लैपटॉप के केस में मैं आपको बोलूंगा कि इसमें कोई कमी नहीं है, क्योंकि आगे चल के आपको समझ में आ जाएगा। ये भी आई फाइव प्रोसेसर पे चलता है और यहाँ पर आप देखोगे कि ये जो है आठ जी बी रैम मिल रहा है हमें यहाँ पे, वन टी बी हार्ड डिस्क मिल रही है और साथ में two fifty G B S S D भी मिल रही है और इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स भी मिल रहा है। तो मतलब यार यहाँ पर स्टोरेज में कोई कमी नहीं है, स्पीड में कोई कमी नहीं है, हर चीज़ एकदम बढ़िया। रैम भी आपको आठ जी मिल रहा है, विंडोज टेन मिल रहा है, एम एस ऑफिस होम और स्टूडेंट दोनों मिल रहे हैं और सिल्वर कलर का लैपटॉप है तो मैं यार और तो और डेल का आपको गारंटी भी मिल रही है। तो डेल की जो क्वालिटी है उसके साथ तो मतलब कभी भी आपको किसी और ऑप्शन के पास यहाँ पे जाना नहीं चाहिए अगर आपको डेल भी इसी प्राइस रेंज में मिल जाता है। अब यहाँ पर मैंने कहा था कि फिफ्टी थाउजेंड से नीचे का रहेगा, लेकिन यहाँ पर आपको फिफ्टी टू थाउजेंड का पड़ता है लैपटॉप। लेकिन गाइस वैल्यू फॉर मनी है, अगर एक, एक बार आपने लैपटॉप ले लिया तो सात साल तक तो आपको कभी कोई तकलीफ आने नहीं वाली है, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर सारे स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिए, बाकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके आप बाकी और कंप्लीट स्पेसिफिकेशन वहां आप देख सकते हो। और अब मैं आपको बता देता हूँ कि इनमें से अगर मुझे लेना होता तो मैं कौन सा लेता। तो गाइस यहाँ पर अगर मुझे लेना होता तो मैं फिर से वही बोलूंगा, डेल का ये जो लैपटॉप है फिफ्टी वन थाउजेंड वाला, मैं ये लूंगा, क्योंकि मैं हमेशा जब कोई लैपटॉप लेता हूँ तो उसको थोड़ा फ्यूचर देख के लेता हूँ कि यार कहीं इसमें मुझे बाद में जाके स्टोरेज की कमी तो नहीं पड़ जाएगी, ठीक है। मुझे इसके साथ गेमिंग नहीं करना है, अब ये गेमिंग लैपटॉप की यहाँ पर हम बात नहीं कर रहे, गेमिंग लैपटॉप की बात करते हैं तो सिर्फ एक एस एस डी भी बहुत होता है, ठीक है। चार या पांच गेम हमें उसमें चाहिए होते हैं जिससे हमें करना होता है लाइव स्ट्रीम, तो वहां पर उसमें कोई दिक्कत आती नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर लेकिन अगर आप देखोगे तो आपको वन टी बी का हार्ड डिस्क मिल रहा है, जो कि अच्छा खासा एक स्टोरेज आपको मिल जाता है, और साथ में जो आपका सी ड्राइव चलेगा वो two fifty six G B S S D पे चलेगा, ठीक है। काफ़ी लोगों को ये डाउट भी रहता है। तो यहाँ पर जो एस एस डी है फास्ट स्टोरेज है, आपकी बूटिंग स्पीड तो आपके समझ लो ढाई सेकंड के आसपास ये लैपटॉप पूरा बूट होके आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर मतलब ये बहुत एक अच्छा ऑप्शन रहता है। बाकी सब में आपको पाँच सौ बारह G B S S D मिलता है, ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी बात है, बहुत फास्ट स्टोरेज है एस एस डी, अगर आपको कंप्लीट एस एस डी मिल जाए तो फास्ट स्टोरेज, लेकिन कहीं ना कहीं स्टोरेज में कमी वहां पर आ जाती है, ठीक है। अब आपको देखना है कि आपको स्टोरेज ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपके लिए स्पीड ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर स्पीड ज़्यादा है तो आप छोड़ दीजिए इस डेल के लैपटॉप को, क्योंकि यहाँ पर स्पीड तो आपको मिलेगी मिलेगी, लेकिन कंप्लीट स्टोरेज अगर पाँच ये जो एस एस डी में हो तो आपको ज़्यादा स्टोरेज मिलेगी, मतलब ज़्यादा स्पीड मिलेगी, क्योंकि जहाँ जो भी आप स्टोर करते हो लैपटॉप में सब फास्ट खुलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर एच डी डी का मतलब ये नहीं होता है कि स्लो खुलते हैं, ठीक है। जब हम एस एस डी के साथ कंपेयर करते हैं ना तब थोड़ा सा स्लो होता है, ठीक है, सिर्फ ये मतलब निकलता है इसका। वही गाइस, तो मैंने अपना जो रीज़न था इसको परचेज करने का वो मैंने आपको बता दिया। बाकी अगर आप देखोगे तो ये एम आई का जो लैपटॉप है ये भी काफ़ी बढ़िया है, क्योंकि यहाँ पर आपको टू जी बी का ग्राफिक कार्ड मिल रहा है। तो जो सेकंड ऑप्शन मेरा रहेगा वो एम आई का रहेगा, क्योंकि अगर मान लो फ्यूचर में थोड़ा सा गेमिंग का भी अगर मूड बन जाता है हमारा, ठीक है, तो ये टू जी बी ग्राफिक कार्ड वाला जो लैपटॉप है ये बहुत बढ़िया रहेगा आपके लिए, क्योंकि यहाँ पर पाँच सौ बारह G B S S D तो आपको मिल ही रहा है, और साथ में जब आपको ग्राफिक कार्ड मिल रहा है तो मतलब कहीं ना कहीं गेमिंग के हिसाब से जो लोग लेना चाहते हैं और वो भी फोर्टी नाइन थाउजेंड के रेंज में, तो मतलब ये आपके लिए सबसे बढ़िया है। तब ऐसे केस में गेमिंग अगर आपको करनी है बहुत बड़े लेवल पे तो यार टू जी बी ग्राफिक कार्ड बहुत अच्छा ऑप्शन है। यहाँ पर आपको जो कि देखने को नहीं मिलेगा डेल में, क्योंकि यहाँ पे इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है जिससे आप छोटे मोटे गेम्स खेल सकते हो, लेकिन थोड़े से बड़े गेम्स में जाते ही वो थोड़ा गेम को लैगिंग आ जाएगी गेम में और आपको वो मजा नहीं आएगा जो आपको यहाँ एम आई में देखने को मिलेगा। ओके गाइस, तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि मैंने अभी तक मैं क्या समझा रहा था, और अगर पसंद आया तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना।
दोस्तों उम्मीद है वीडियो को पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।